आपका वोट pti का पक्का है?
पक्का है जी, पक्का है। गधे को भी खड़ा कर दें उसको भी लोग वोट देंगे।
इंशाअल्लाह IMRAN KHAN को वोट देगा, खान साहब को। ये अच्छा आदमी है, वो सारा चोर है।
खान साहब चला गया तो वोट तो इमरान को देने और किसको नहीं देने।
pti का इतना सिलसिला ख़राब हो चुका है कि अब वोट देने को क्या, बात करने को भी दिल नहीं।
हमें तो इससे कोई नहीं फ़र्क पड़ेगा क्योंकि हम IMRAN KHAN के साथ हैं। इधर कोई भी खड़ा होगा हम वोट उसको देंगे।
IMRAN KHAN को हम सपोर्ट करते, बेशक उसके पास अगर उसके चौहान साहब के बजाय चोर को भी बिठाए तो उस चोर को भी हम देंगे, क्योंकि IMRAN KHAN को उठाना है।
अस्सलाम वालेकुम, ABN से मैं हूं ज़ाहिदा राव। उम्मीद करते हैं आप सब खैरियत से होंगे जहां भी होंगे। आज हम मौजूद हैं फ़याज़ुल हसन चौहान साहब के हलके में, पी पी सेवनटीन में, जिस हलके से वो खड़े हुए थे और जीते थे, pti की तरफ से ज़ाहिरा खड़े हुए थे। अब pti उन्होंने छोड़ने का ऐलान कर दिया है और कहा है कि खान साहब को मैं छोड़ रहा हूँ, राहें जुदा कर रहा हूँ। हो सकता है किसी और पार्टी से खड़े हों, लेकिन pti को छोड़ने का बहरहाल उन्होंने ऐलान कर दिया है। तो अब उनके हलके में लोगों से पूछते हैं कि फ़याज़ुल हसन चौहान साहब ने तो pti छोड़ दिया है, अब वो वोट किसको देंगे। लेकिन जाने से पहले एक बात आपको बताती चलूँ कि यहाँ पर बोर्ड पर फ़याज़ुल हसन चौहान साहब का नाम लिखा हुआ था बाकायदा, अब लोगों ने वो यहाँ से मिटा दिया है। नीचे उनका जो इलाका है वो लिखा हुआ है पी पी सेवनटीन, लेकिन जो नाम है उसको जो है मिटाने की कोशिश की गई है। तो लोगों से पूछते हैं ये नाम किसने मिटाया और क्यों ये मिटाया गया और वोट किसको देंगे। ये आपके हल्के से फ़याज़ुल हसन चौहान ने pti को छोड़ दिया है, अब इस हल्के से कौन खड़ा होगा, किसको वोट देंगे, किस पार्टी को?
इंशाअल्लाह IMRAN KHAN को वोट देगा, खान साहब को। ये अच्छा आदमी है, वो सारा चोर है, सारा चोर है, सारा चोर है। nawaz sharif भी चोर है, शहबाज शरीफ भी चोर है, सब कुछ चोर है। खान जिंदाबाद।
नहीं, फ़याज़ुल हसन चौहान ने पार्टी छोड़ी, हो सकता है खान में कोई ऐसी
यार, मैं इधर वोट नहीं है, मैं वोट है पेशावर में, इधर इंशाअल्लाह मैं खान को देगा, किसी को भी नहीं देगा। वो पानी में डाल दे लेकिन वो किसी को नहीं देगा, खान को देगा बस।
फ़याज़ुल हसन चौहान ने pti छोड़ दिया तो अब किसको वोट देंगे?
अब भी IMRAN KHAN को वोट देंगे।
आपके हलके से तो फ़याज़ुल हसन चौहान जीते थे ना, अब उसकी जगह किसको दे सकते हैं आप?
उसके जगह से जो भी खड़ा हो गया तो उसी को देंगे जो pti से हो। पीटी देना pti को है।
देना pti को ही
जी जी।
वोट किसका है फिर?
वोट भी IMRAN KHAN का है।
अगर कोई ऐसा बंदा हुआ आपको ना पसंद हुआ फिर भी देंगे?
तो हम तो IMRAN KHAN से ताल्लुक़ रखते हैं ना। अभी भी पार्टी में बहुत ऐसे चोर है जो वो IMRAN KHAN ने अभी तक तो नहीं ठीक किए ना, और ना ठीक हो सकते। तो अभी भी इंशाअल्लाह IMRAN KHAN को हम सपोर्ट करते हैं। बेशक उसके पास अगर उसके चौहान साहब के बजाय चोर को भी बिठाए तो उस चोर को भी हम देंगे, क्योंकि IMRAN KHAN को उठाना है।
आप खान से मोहब्बत करते हैं?
खान से मोहब्बत करते हैं।
ऐसे ऐसे लोग जितने भी चले जाएँ आपको फ़र्क नहीं पड़ता?
नहीं।
अच्छा, वैसे उसने इस हल्के में कोई काम किया था फैज़ुल हसन साहब ने, कोई तरक्याती काम अपने इलाके में किया हो?
जी जी बहुत काम किए, बहुत गरीबों का हमसाए फैज़ुल हसन चौहान साहब बहुत बेहतरीन बंदा था, लेकिन अब पता नहीं है कि क्यों वो इसने पार्टी छोड़ दी है।
IMRAN KHAN साहब को देगा जी, और IMRAN KHAN साहब को वोट देना और किसको नहीं देना।
यानी कि फैज़ुल हसन चौहान के छोड़ने से कोई फ़र्क नहीं पड़ा?
नहीं पड़ेगा, और आ जाएगा तो छोड़ देगा, और आ जाएगा तो चौहान साहब चला गया तो वोट तो इमरान को देने और किसको नहीं देना,
किसी और को नहीं दे सकते?
किसको और को नहीं दे सकते।
क्यों नहीं दे सकते? अब इतने ऑप्शन है, शहबाज शरीफ है, बिलावल है,
बस हमारा वो पसंद है ना तो, और वो सही है गरीब बंदा का तो।
और कोई आ जाएगा उसके जगह पे इंशाअल्लाह वोट उसको क्यों देगा।
इनके वोट IMRAN KHAN को दें।
हाँ बिल्कुल।
कौन सी ऐसी बात है खान साहब की जो लगता है कि वोट देना है?
खान साहब ने गरीबों का इतना काम किया ना, मुसाफिर खाने बनाया, गरीबों ने रोटी खाया, उसने ख़ुद भी उसके साथ रोटी खाया, वो ऐसा बंदा है। बाकी ये हमारा ऐसा खान साहब के जैसा बंदा कोई भी नहीं आ सकता।
बात ये है कि जो भी कोई आए हमारे मुल्क के लिए अच्छा आए, पहली बात तो ये है। दूसरा ये फैज़ल साहब चौहान साहब ने जो pti छोड़ी है उन्होंने कुछ सोच के छोड़ी है, क्योंकि pti का इतना सिलसिला ख़राब हो चुका है कि अब वोट देने को क्या, बात करने को भी दिल नहीं।
कि pti से नफरत होगी अब?
नफ़रत की बात नहीं, वो भी हमारे लिए पार्टी है, हमारे मुल्क की पार्टी है, और वो मुस्लिम लीग भी और पीपल पार्टी भी।
आप नून लीग को मौका देंगे दोबारा?
देखें जो भी आए, मैं तो ये बार बार कहता हूँ कि जो भी आए अच्छा आए।
ये जिस दिन उनको खान साहब ने कहा था तो उसी दिन ये कह देते मैं पार्टी छोड़ता हूँ, मैं आपके साथ नहीं हूँ खड़ा, आपने ये काम मुझे क्यों कहा है? तो ये अभी क्यों याद आया ये काम पार्टी छोड़ने वाला? तो दूसरी बात ये है, वो बंदा हम इधर ही पैदा हुए, हम जानते हैं उसको अच्छे तरीके से।
क्या जानते हैं आप खान को?
खान को तो सारी दुनिया जानती है, चौहान को भी जानते हैं अच्छे तरीके से।
तो यानी कि अब कोई भी खड़ा हो आप pti को देंगे वो?
pti को वोट, वोट IMRAN KHAN का। और किस
नेक्स्ट वज़ीर आज़म कौन है?
इंशाअल्लाह उम्मीद तो है, अगर धांधली ना हुई तो खान ही है।
हमें तो इससे कोई नहीं फ़र्क पड़ेगा क्योंकि हम IMRAN KHAN के साथ हैं। इधर कोई भी खड़ा होगा हम वोट उसको देंगे, चाहे वो आम बंदा है चाहे कोई भी है, वो पता लगेगा कि ये खान की तरफ है तो हम वोट उसको देंगे। ये चौहान था, चौहान अगर IMRAN KHAN की तरफ होता हम इसको वोट देते, लेकिन नहीं रहा तो हम इसको क्यों देंगे? हम तो IMRAN KHAN को जानते हैं। ये तो एक IMRAN KHAN अपने बंदे खड़े करता है कि इनको वोट देना, हम उसको देते हैं वोट।
खान साहब का हल्का है, यहाँ पर उनका बोर्ड पे नाम लिखा हुआ था, गो के उन्होंने pti छोड़ दिया, लेकिन नाम उनका क्यों मिटाया गया, किसने मिटाया है?
ये कोई समझ नहीं आ रही क्यों मिटाया गया है, क्या वजह है। चलो उन्होंने तौबा कर लिया है, छोड़ दिया है, तो जो बंदा तौबा करे उसे वैसे ही माफ़ कर देना चाहिए। इसका इल्म नहीं है किसने ये किया है।
अच्छा, आप वोट किसको देंगे फैज़ुल हसन चौहान की जगह?
और मैं तो बेसिकली नून लीग की साइड पे हूँ। हाँ, तो नून लीग को ही वोट दूंगा मैं। हाँ,
तो नून लीग ने कोई बेहतरी की है?
ये न, अगर कोई संजीदगी से देखे तो बहुत बेहतरी है, दुश्मन की नज़र से देखो तो अपना भी पराया नज़र आता है।
एक दो काम जो, चलो एक सवाल का जवाब दे दें, मियाँ साहब वापस कब आएंगे?
उनको क्या करना है वापस ला के?
वो वहाँ पे ठंडी हवाएं खाते रहे, कौम यहाँ मजदूरी बंद करती रहे,
नहीं, कौन बात ये नहीं है, वो वहाँ से हैंडल कर रहे हैं ना, यहाँ पे बैठे उन्होंने बात ही, वो बैठे सियासत कर रहे हैं यहाँ पे।
वहाँ से बैठे सियासत कर रहे हैं।
जब माहौल ठीक हो जाएगा,
मियाँ साहब आए ना आए Pakistan के लिए सियासत,
जब माहौल ठीक हो जाएगा वो लाजमी आएंगे, ज़रूर आएंगे।
माहौल को क्या, Pakistan की अवाम गुर्बत की चक्की की, बेरोज़गारी की चक्की में पिस रही है, वो आए ना।
देखें आवाम दो हिस्सों में तकसीम है अभी, वो ख़ुद आवाम फैसला नहीं कर पा रही कि हम किसको चॉइस करें, किसको ले वोट, क्या करें।
अच्छा, अभी मैं पी अभी मैं फयाज़ुल हसन चौहान साहब के हलके में खड़ी हूँ, मैंने बहुत सारे लोगों से यहाँ पूछा किसको वोट देंगे, एक वाहिद बंदे मुझे आप मिले जिसने कहा कि मैं नून लीग को वोट दूंगा। ज़्यादातर लोगों का ये कहना था कि खान साहब खंबा भी खड़ा कर दें हम उनको वोट दे देंगे। तो आपकी लोगों से गुफ्तगू होती है, लोगों का क्या रुझान है? आप कहते हैं मैं झूठ नहीं बोलता, सच बताना है आपने।
नहीं, मैं तो सच ही बता रहा हूँ जी, नून लीग का तो मेरे साथ है, रिश्तेदार अजीज़ कारब है, वो भी इनके साथ ही हैं, वो देंगे। लेकिन मेरी फयाज़ चौहान को चाहे जिस जगह हल्के में भी, वो अच्छे आदमी है, ये नहीं मैं कह रहा हूँ, वो ठीक आदमी है, या लोगों के साथ काम कर।
को देंगे pti को? pti को वोट देंगे, आपका कहना है कि लोग दे रहे हैं, आप नहीं देंगे लेकिन लोग दे रहे हैं।
मैं नहीं pti को वोट दे। हाँ, लो, लोगों के बारे भी अब तो काफ़ी लोग वो दूर हो चुके हैं इनसे।
अच्छा, ये आपको लग रहा है?
और ये खड़ा है, हाँ, अब लग क्या रहा है, नज़र आ रहा है, सबको नज़र आ रहा है।
किसी pti वाले को खड़े होके आपसे कोई बात कराएं कि pti वाले जो बताएं कि क्यों
आए ये दो खड़े हैं।
आए जी pti के हैं। आप ये कह रहे हैं कि pti से जो है, pti का दौर ख़त्म हो गया है, pti से तो लोग नफरत करने लग गए।
कोई नफरत नहीं कर रहे pti से इंशाअल्लाह। बाकी पा, Pakistan के तो नहीं कह सकता, लेकिन के पी में इंशाअल्लाह फिर pti ही होगी।
अच्छा, कह रहे हैं फयाज़ुल हसन चौहान साहब का ये हल्का है, अब लोग यहाँ से pti को वोट नहीं देंगे, उसने छोड़ दिए फयाज़ुल हसन चौहान साहब,
तो मेरे ख्याल में तो उन्होंने पार्टी भी छोड़ दी है।
हाँ, पार्टी छोड़ दी है ना उन्होंने, कोई और खड़ा हो खान के लिए तो देंगे।
बिल्कुल, क्यों नहीं, वोट तो IMRAN KHAN का ही है इंशाअल्लाह।
तो इनको कोई जवाब नहीं, वो कह रहे हैं कि nawaz sharif वहीं से बैठा काम कर रहा है, वो दवाई लेने गया था जो आज तक नहीं आया, वो कह रहे हैं कि जब हालात ठीक हो जाएंगे तो वो आ जाएंगे।
nawaz sharif बाहर बैठा हुआ है, अभी भी ये इन, उनको अपना लीडर मानते हैं। Supreme Court ने नाअहल किया हुआ है, जब नाअहल बंदा होता है उसको पाबंदी लगी हुई है, Pakistan से वो गया हुआ है इलाज के करने के लिए, वापस आया ही नहीं है। वापस जिसने ज़मानत दी हुई है, उसकी गारंटी गारंटी दी हुई है कि इसके बाहर जाने दें, वापस आएंगे। उन्हीं से नहीं पूछ रहे। मुझे समझ नहीं आ रही Pakistan की अदालत का कानून का क्या कानून सिर्फ गरीबों के लिए, अमीरों के लिए कोई कानून नहीं है।
तो सर क्या जवाब देंगे? वो कह रहे हैं कि वो तो लेके गए थे कि कुछ दिन के बाद आ जाएंगे दवाई लेके,
ये कानूनी मामलात हैं, ये कानून वाले ही समझ सकते हैं, हमें तो इसके मुतल्लिक पता नहीं है।
लेकिन आपको इतना तो पता ना कि आना चाहिए।
जितने भी कोर्ट हैं हमारे पाकिस्तानी कोर्ट हैं, वो बेहतर जानते हैं हमसे। हम यहाँ बैठ के मज़दूर लोग इस बारे में कोई गश्त नहीं कर सकते कि वो क्या सही है क्या गलत है।
कह रहे हैं कि वो वहीं से बैठे करें, अभी आप कह रहे हैं मुझे किसी चीज़ का पता ही नहीं,
नहीं नहीं, मैं उनकी बात कर रहा हूँ कि उन्होंने बात ही करना है, उन्होंने उठा के नहीं, उनके भाई हैं यहाँ शहबाज शरीफ साहब, माशाअल्लाह बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, वो दिन रात मेहनत कर रहे हैं।
क्या काम कर रहे हैं।
अब क्या करना चाहें इस इस वक्त में? अपनी उन्होंने सियासत अपनी सियासत की दाव पे लगा दी है, लेकिन अभी मुल्क पे खड़े हैं। कोई और होता तो कभी ना यहाँ टिकता अभी तक।
ये क्या जवाब नहीं, ये कह रहे हैं कि शहबाज शरीफ बहुत काम कर रहे हैं।
वो सही बूटों को सही करके वो पॉलिश करना जानते हैं ना, डिग्गी में बैठ के जाके, इस वजह से ये
अच्छा, आपको लग रहा है कि शहबाज शरीफ बूट सही पॉलिश कर रहा है?
सही पॉलिश ही है ना वो जी।
अच्छा, तो ये कह रहे
यार ये यही चीज़ इनको लेके डूबी है, ये बूट पालिश वाले की। ये बात मैं बता दूँ सरेआम, एक मुसलमान होने के नाते जो इंसान दूसरे पे उंगली उठाता है ना, वो कभी खुद सही नहीं होता। ये इसी इसी ज़ुबान की वजह से ये लोग इस नौबत पे आके पहुँचे हैं। ये अपनी ज़ुबान आज भी ठीक करें ना, मैं भी इनका साथ दूँ।
कभी तो कभी
तो गंदा करके खुद कभी साफ नहीं हो सकता आदमी।
कभी तो nawaz sharif साहब ने भी बड़ी कंपेन चलाई थी, बाजवा साहब हमें जवाब दें, आपने हमारी चलती चलती हुकूमत गिराई है, तो वो क्या था?
उन्होंने जवाब मांगा था, बदतमीज़ी नहीं की।
ठीक ठाक पार्टी थी IMRAN KHAN की, इतने लोग सपोर्ट कर रहे थे, कैसे एकदम सारी टूट गई, लोग इधर उधर चले गए, हमें इसकी समझ नहीं आ रही।
लेकिन आप खान के साथ हैं।
इंशाअल्लाह
खान ने तो रात भी कहा है कि घबराना नहीं है, अंधेरा होता है उसके बाद सुबह भी ज़रूर होती है,
इंशाअल्लाह, ये तो ये तो सही बात है। सख्त वक्त गुजर जाएगा इंशाअल्लाह, अच्छा वक्त भी आएगा इंशाअल्लाह।
हकीकी आज़ादी लेंगे। जी नाज़रीन, जैसा कि हमने आपको बताया था कि फ़याज़ुल हसन चौहान साहब के हलके में मौजूद है पी पी सेवनटीन में, उन्होंने तहरीक इंसाफ छोड़ने का ऐलान कर दिया। उसके बाद लोगों की क्या राय है कि वोट खान साहब को देंगे या कोई और बंदा फ़याज़ुल हसन की जगह आएगा किसी भी पार्टी से उसको देंगे? तो लोगों की राय ज़्यादातर ये थी कि खान साहब जिसको भी खड़ा करेंगे हम उसको वोट देंगे। ये वोट जो है फ़याज़ साहब के लिए नहीं था, ये वोट खान साहब के लिए था। फ़याज़ुल हसन चौहान के छोड़ने से हल्का या pti छोड़ने का हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ा, क्योंकि हमारा वोट खान साहब का। अब देखते हैं जब election होते हैं आवाम किसको अपना नुमाइंदा मुंतखब करती है, किसको अपना लीडर मुंतखब करती है, ये वोट ही फैसला करेगा और election ही फैसला करेंगे। ज़ाहिदा राव को कैमरा मैन इशफाक हुसैन के साथ दीजिए इजाज़त। मिलते हैं किसी नेक्स्ट प्रोग्राम में। अल्लाह हाफ़िज़।